कि आपको पता है कि सेव को पानी में डालने पर नहीं डूपता है क्या बात करने हैं सेव को पानी में डालने पर नहीं डूपता है ऐसे कैसे बोल देते हैं हम तो आज ही कितना सेव डूबाए हैं दोस्तो आप थोड़ा पानी में रखे होंगे इसलिए डूब गया होगा आप आब बहुत पानी रहन कर रख्येगा उपर आ जाएगा च्वकी उसमें 25% हवा होता है यह बात करें उस aven कैसे होता है उसेमें कोई भर दे दोस्तों अगर था है वह वह PS an मदमख्υ बैठ जाए तो आप उसको मार का been लगा देते हैं कहीं काथ न ले अगर दोस्थो कहें कि मदमख्य से खेलना है किया आप राजी होंगे अगर गलती से अगर एक मदमख्य काठ ले तो वहां पे सीहरना पाएदा हो जाता है और पर करता है वहाँ पर फूल जाता है और गलती से अगर कोई ऐसी जगह काट लेता है तो घर से बाहर भी नहीं निकलते हैं दोस्तों एक चीन का आदमी है वी कीपर सीपिंग ये मधुमक्ही से खेलता है जिहां दोस्तों ये मधुमक्ही से खेलता है और इसके देह पर कहा जात तो फटापट इस वीडियो को सेर कर दिए और ये बताए कमेंट में कि क्या आपको भी मधमक्षी कर चाले और अपने यात्रियों के लिए छोटी छोटी परसानियों को छोटी छोटी दिखतों का ये हर संभव पर्यास करती है। इस अलाम सेवास से आपको ये फायदा होगा कि आपका स्टेशन आने से 20 मिनिट पहले आपको जगा दिया जाएगा रेलेवे के नोटिफिकेशन के त्वारा आपको जगा दिया जाएगा कि आपका स्टेशन आ गया आप जग जाएगा दोस्तो इसके लिए आपको रेलेवे क तीन डुप्या फी के तौर पे देना होगा तो तो हैना कमाल की जनकाई तो फटाफट इस वीडियो को से आ जाता है कि भगवान बिश्णुन ने वराह की अवतार लिया था फिरन अच्छे नामक दैतिकावध करने के लिए तो उनकी उचाई उनकी लंबाई जो थी वो 75,000 कि और उनकी चौराई जो थी वो 40,000 किलोमीटर एप्रॉक्स में थी और जब भगवान बिश्णुन ने वराह की अवतार लेकर धरती पे आये थे तो वो अपने दंत पर अपने दात पे एक वर्ष तक प्रिथिवी को उठाए रखा था कहा जाता है कि भगवान विश्णुन ने 10 अवतार लिए हुए है और तीसे नमबर का वड़ाह अवतार है उनका वो हिरनाच्छे नामक देत्ति का वध किया था और पर्थम अवतार उनका मतस्य का अवतार था और दूसरा कुर्णम यानि कच्छुआ का अवतार था और ती की अवतार और दस्वा जो है वह कल की अवतार यानि भविश्ण की अवतार पर है तो हैना कमाल की जनकारी तो पटापट इस वीडियो को सेयर कर देजिए चलिए नेक्स्ट डियो मिलेंगे थैंको थैंको सो मच टेक्